इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक मूर्थी चौक के बास मिलने वाला लो राइस अपार्टमेंट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं 2 और 3 बेज़के के आप्शन्स साइजिस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मिलता है आपको 1055 स्क्वार फीट का 2 बेज़के 3 बेज़के मिलता है आपको 1535 स्क्वार फीट और 3 बेज़के का बड़ा साइज मिलता है 1675 स्क्वार फीट यह society ready to move है अगर आप अपने लिए ready to move वो home देख रहे हैं तो यह आपके लिए एक अच्छा option हो सकता है चैनल को like और subscribe करें comment box में लिखे बताएं आपको next वीडियो किस project के उपर चाहिए साथी साथ वीडियो को पूरा जरूर देखें यहां हम बात कर लेते हैं 15-35 square feet का size जो है 3 BHK plus store यहां पर आपको देखने करें मिलते हैं एक floor में दो apartment और एक lift enter करते हैं हमें मिलता है हमारा massive drawing room यहां पर drawing और denning को बिल्कुल separate रखा गया है साथ में आपको store मिलता है और एक common toilet kitchen की placement यहां पर corner में दी गई है attached utility balcony के साथ refrigerator के लिए आपको separate corner दिया गया है यहां पर room के sizes आपको काफी बड़े मिल जाते हैं यह है आपका master bedroom इसमें मिलती है आपको wooden flooring यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है Elmira का storage space साथी साथ attached toilet 15-35 square feet के अंदर rooms के और drying और dining के space बहुत ही बहतरीन निकाले है यहां पर जिन लोगों को height का phobia है उनके लिए यह बहुत अच्छा option हो सकता है Space की अगर बात की जाए तो यहां पर आपको kitchen में भी बहुत अच्छा space मिल जाता है साथी साथ आपको utility balcony का space भी काफी ज्यादा मिलता है यहां पर आप washing machine का space भी देख सकते है 1535 साइज में आपको एक storage का option भी मिल जाता है साथी साथ आपको देखने के मिलता है common toilet जिसका size यह है master bedroom के लावा मिलने वाले दो room कुछ इस तरीके से है यहां पर आपको एक plus point मिलता है आपको both side view मिलता है यानि कि morning और evening की धूप आपको आपके दोनो rooms में मिलेगी यहां बात कर लेते हैं कुछ special unit की यहां पर अगर आप third floor या fourth floor पर लेते हैं तो आपको roof right मिलता है कहने का मतलब है अगर आप third floor पर लेते हैं तो आपको half roof का access मिलता है और अगर आप 4th floor पे लेते हैं, remaining half का आपको access मिलेगा, यहाँ पे आपको tower to tower gap बहुत ज़्यादा मिल जाता है, आप देख सकते हैं, 30 meter का gap आपको मिलता है tower to tower, finishing भी आप देख सकते हैं, देखने में काफी attractive लग रही है, यहाँ पे आप society में देख सकते हैं, non tower area काफी ज़्य जाएंगी, अगर आप ground floor की unit लेते हैं, तो आपको नीचे garden area भी मिलता है, amenities की अगर बात करें तो आपको society के अंदर वो सारी facility मिलेंगी, जो आपको high-rise apartment में मिलती है, इस video के अंदर actual society दिखाई गई है, और आप इससे idea लगा सकते हैं, यह society रहने के लिए बिल्कुल सही है एप्रोक्स 10 families यहाँ पे अल्रेडी shift हो चुकी है, प्रोजेक्ट से related further information के लिए आप दिये के नमबरों पे call कर सकते हैं, हमारी टीम आपको assist करेगी इस project को और brief में समझने के लिए साथी साथ comment box में लिखके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और next वीडियो आप किस project के उपर चाते हैं, या फिर आप क्या information जानना चाते हैं, real estate के recording